नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है उनतीस मई सोमवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सोमवार को कहा कि कांग्रेस आलाकमान आज भी इतना मजबूत है कि कोई नेता ये कहने की हिम्मत नहीं कर सकता कि वो अपनी पसंद का पद लेगा या फिर पार्टी उसे मनाने के लिए पद की पेशकश करे। उन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ मुलाकात से पहले ये टिप्पणी की। मुख्यमंत्री से सचिन पायलट को मनाने के लिए आलाकमान की ओर से कथित तौर पर पद की पेशकश किए जाने संबंधी खबर को लेकर सवाल किया गया था। गहलोत ने कहा, मैंने कभी नहीं सुना कि कोई नेता पद मांगे या आलाकमान पद की पेशकश करे। ये रिवाज मैंने कांग्रेस में नहीं देखा। आलाकमान और कांग्रेस इतने मजबूत हैं और ऐसी स्थिति नहीं आई है कि किसी को मनाने के लिए पद की पेशकश की जाए या कोई नेता अथवा कार्यकर्ता ये कहे कि मैं ये पद नहीं, ये पद लूँगा। उन्होंने कहा, ऐसा कभी नहीं हुआ और कभी नहीं होगा। प्रधानमंत्री मोदी ने नॉर्थ ईस्ट की पहली और देश की उन्नीसवीं वंदे भारत एक्सप्रेस को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हरी झंडी दिखाई। ये ट्रेन असम के गुवाहाटी से पश्चिम बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी के बीच चलेगी, जो 411 किलोमीटर की दूरी 5 घंटे 30 मिनट में तय करेगी। आज नॉर्थ ईस्ट की कनेक्टिविटी से जुड़े तीन काम हो रहे हैं। नॉर्थ ईस्ट को पहली made in India Vande Bharat मिल रही है। दूसरा, ये पश्चिम बंगाल को जोड़ने वाली तीसरी वंदे भारत है। तीसरा, मेघालय के लगभग 425 किलोमीटर ट्रैक पर विद्युतीकरण का काम पूरा हो गया है। राजस्थान सरकार ई गवर्नेंस से आमजन को सार्वजनिक क्षेत्र की अधिकतम सेवाएं पारदर्शिता और त्वरित गति से पहुंचाने के लिए संकल्पित है। इसी क्रम में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सहकारिता विभाग में ई गवर्नेंस प्रोजेक्ट के लिए पाँच करोड़ छियालीस लाख रुपए के वित्तीय प्रस्ताव को मंजूरी दी है। विभाग में ई गवर्नेंस प्रोजेक्ट के लिए हार्डवेयर खरीदने और अन्य संसाधनों के लिए तीन करोड़ पचहत्तर लाख रुपए एवं एफएमएस कोऑपरेटिव मैनेजमेंट सिस्टम के लिए एक करोड़ इकहत्तर लाख रुपए का व्यय होगा। इससे ई गवर्नेंस को मजबूत करने के लिए नवीन तकनीक के विभिन्न आवश्यक उपकरण खरीदे जाएंगे। कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष एवं लक्ष्मणगढ़ विधायक गोविंद सिंह डोटासरा और सीकर से कांग्रेस विधायक राजेंद्र पारिक में नोकझोंक हो गई। पानी की निकासी के मुद्दे पर दोनों नेता आमने सामने आ गए। डोटासरा ने पारिक पर अधिकारियों का साइड लेने का आरोप लगाया। करीब 10 मिनट तक दोनों नेताओं में बहस होती रही और कलेक्ट्रेट सभागार में उपस्थित कलेक्टर से लेकर प्रभारी मंत्री शकुंतला रावत देखते रहे। दोनों नेता एक दूसरे को सीमा में रहने की हिदायत देते रहे। बात आगे बढ़ती देख शकुंतला रावत ने पारिक को टोका। सीनियर टीचर भर्ती पेपर लीक के मास्टरमाइंड अनिल उर्फ शेर सिंह मीणा को प्रमोट करने के मामले में माध्यमिक शिक्षा निदेशक गौरव अग्रवाल को राज्य सरकार ने एपीओ कर दिया है। गौरव को फिलहाल जयपुर में ही हाजिरी देनी होगी। राजस्थान में एक्टिव वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का असर आज भी कहर बरपा रहा है। इसका सबसे ज्यादा असर जोधपुर, जयपुर, bikaner के अलावा अजमेर संभाग के कुछ जिलों में देखने को मिला। आज यहां 70 से 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज अंधड़ आ सकती है। इसके साथ ही तेज बारिश का दौर भी होगा और बिजली भी गिर सकती है। इस स्थिति को देखते हुए जयपुर मौसम केंद्र ने सात जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट और तीन जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी करते हुए बारिश आंधी के समय सुरक्षित स्थानों पर रहने की सलाह दी है। इससे पहले पिछले 24 घंटे में उत्तर पश्चिमी राजस्थान के जिलों में अंधड़ ने जबरदस्त तबाही मचाई।
राजस्थान के 23 लाख लघु एवं सीमांत कृषकों को प्रमुख फसलों के प्रमाणित किस्मों के बीज मिनीकट निःशुल्क वितरित किए जाएंगे। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इसके लिए 128 करोड़ सत्तावन लाख रुपए के वित्तीय प्रस्ताव को मंजूरी दी है। प्रत्येक किसान को बीज मिनीकट में संकर मक्का के पाँच किलोग्राम, सरसों के दो किलोग्राम, मूंग व मोठ के चार चार किलोग्राम और तिल के एक किलोग्राम प्रमाणित किस्मों के बीज निःशुल्क उपलब्ध कराए जाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की 31 मई को अजमेर के कायड़ विश्राम स्थली में सभा प्रस्तावित है। इसे लेकर भाजपा ने तैयारियां तेज कर दी है। सोमवार को जयपुर रोड स्थित होटल में बीजेपी अनुसूचित जाति मोर्चा के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं की बैठक आयोजित हुई। बैठक में नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ के साथ ही एससी मोर्चा के पदाधिकारी और कार्यकर्ता शामिल हुए। इस मौके पर राठौड़ ने कहा कि कांग्रेस सरकार में एससी मोर्चा के साथ अत्याचार हुआ है। नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इकतीस मई को केंद्र सरकार के नौ वर्ष, गरीब कल्याण के वर्ष, देश के उत्थान के वर्ष और बदलते हुए देश के कार्यकाल के दिवस के मौके पर अजमेरू के ऐतिहासिक धरा पर आ रहे हैं। चित्तौड़गढ़ थाना कोतवाली पुलिस ने एक होटल के पास एक मोबाइल शॉप में छापा मारा। पुलिस को यहां अवैध रूप से रुपयों की ट्रेडिंग होने की जानकारी मिली थी। पुलिस के आने से हड़कंप मच गया। पुलिस ने वहां दुकान और मकान की तलाशी ली, जहां से लगभग 50 लाख रुपए का हवाला रुपए बरामद हुआ है। पुलिस ने रुपए, एक प्रिंटर मशीन, ब्लैंक चेक, दो नोट गिनने की मशीन और हिसाब किताब की डायरी अपने साथ थाने में ले आई है। कार्रवाई अब भी जारी है। करौली जिले में पिछले चार पाँच दिन में आए अंधड़ और बारिश के चलते बिजली विभाग को करीब एक करोड़ रुपए से ज़्यादा का नुकसान हुआ है। अंधड़ के कारण सैकड़ों की संख्या में पेड़ टूट गए तो कई जगह पर छप्पर पोश, मकान, टीन शेड को भी नुकसान पहुंचा है। गनीमत ये रही कि जिले में बारिश और अंधड़ से किसी प्रकार की जनहानि अभी तक सामने नहीं आई है। दुनिया भर से जैसलमेर आने वाले देश विदेश के पर्यटकों को रेलवे स्टेशन के पुनर्विकास होने से कई तरीके की सुविधाओं का यहां लाभ मिलेगा। इसके साथ ही सेना के जवानों का अपने कार्यस्थल पर आना जाना सुगम हो जाएगा। आवागमन के लिए विश्व स्तरीय स्टेशन की सुविधा भी यहां उपलब्ध होगी। उत्तर पश्चिम रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी कैप्टन शशि किरण के अनुसार और महाप्रबंधक विजय शर्मा के निर्देशन में इस स्टेशन का पुनर्विकास का कार्य प्रगति पर है। राजस्थान का नाम सुनते ही सबसे पहले ऐतिहासिक किलों, धरोहरों और रेगिस्तान की याद आती है, लेकिन अब राजस्थान की देश दुनिया में धर्म स्थान के रूप में पहचान बनती जा रही है। प्रदेश के धार्मिक स्थलों के प्रति आस्था और दुख दर्द से मुक्ति की आशा में यहाँ आने वाले श्रद्धालुओं की संख्या में भी इजाफा हो रहा है। आपको बता दें कि साल 2022 में प्रदेश में कुल 10 करोड़ पर्यटकों ने राजस्थान के धर्म स्थलों का भ्रमण किया। वहीं पर्यटक स्थलों पर पहुंचने वाले पर्यटकों की संख्या में कमी रही, जबकि धर्म की चौखट पर आने वाले लोगों की तादाद 10 करोड़ के लगभग रही। जयपुर में विद्याधर नगर के सेक्टर चार में 1700 वर्ग मीटर सरकारी जमीन पर अतिक्रमण है। जेडीए वर्ष 2016 में जमीन पर अवैध कब्जा मान चुका है। ये जमीन कॉलोनी के नक्शे में ग्रीन के नाम से छूटी हुई है। इसके बाद भी इस जमीन को मुक्त कराने के लिए सात वर्ष कम पड़ गए, जबकि सेक्टर चार की नागरिक विकास समिति ने इन सात वर्ष में मुख्यमंत्री, मुख्य सचिव, जेडीसी, प्रवर्तन शाखा के मुख्य नियंत्रक और जोन उपायुक्त को सत्रह बार पत्र लिखे। ये जमीन अतिक्रमण मुक्त होती तो इस पर पार्क बनता और आसपास के हजारों लोगों को इसका फायदा होता। सिरोही जिले में जून माह में खेलों के महाकुंभ राजीव गांधी ग्रामीण एवं शहरी ओलंपिक खेल प्रतियोगिताएं आयोजित होना प्रस्तावित है। खेलों को लेकर सिरोही जिले में अब तक शहरी क्षेत्र में तेईस हजार दो सौ इक्कीस व ग्रामीण में चार हजार पाँच सौ उन्यासी खिलाड़ियों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है। राज्य सरकार ने पिछले साल बजट घोषणा में खेलों को बढ़ावा देने के लिए ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में राजीव गांधी ओलंपिक के आयोजन की घोषणा की थी। इसके तहत गत वर्ष ग्रामीण क्षेत्रों में ओलंपिक कराए गए थे। शहरी क्षेत्रों में ये ओलंपिक कराए जाने थे। इसके लिए रजिस्ट्रेशन भी करवाए गए, लेकिन विद्यार्थियों की परीक्षाओं के चलते इसे स्थगित कर दिया गया था। अब तेईस जून से ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में एक साथ खेल कराए जाने प्रस्तावित हैं। आईपीएल के मैचों का शोर थमते ही अब राजस्थान की राजधानी जयपुर में अगले महीने से सोशल प्रीमियर लीग शुरू हो रही है। विभिन्न समाजों की ओर से होने वाले क्रिकेट टूर्नामेंट के जरिए युवाओं की फिजिक बेहतर बनाने के लिए ही उनकी खेल प्रतिभा को भी तराशा जाएगा। सामाजिक मेलजोल को बढ़ावा देने के लिए होने वाले क्रिकेट लीग में महिलाएं भी बेलन छोड़कर बैट थामेंगी और चौके छक्के की बारिश करेंगी। आईपीएल की तर्ज पर लॉटरी के जरिए टीमों और खिलाड़ियों का चयन किया जाएगा और टीमों के नाम रखे जाएंगे। मैचों के लाइव टेलीकास्ट और कमेंट्री के साथ ही बेस्ट बॉलर, बैट्समैन सहित अन्य पुरस्कार दिए जाएंगे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।